हेलो दोस्तों, नमस्ते। My universe tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी का जो वीडियो लेकर आई हूँ, आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज दोपहर आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए, उनका मूड कैसा है और उनका एक्शन क्या होगा आपके लिए। तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाएँ और इंटेंशन सही रखें और उनके बारे में ही सोचें, ठीक है। लेकिन खुद का ध्यान रखना है, अपना सम्मान का भी ख्याल रखना है, अपने करियर का भी, करियर पर भी फोकस करना है और खुद पर वेरी इंपॉर्टेंट सेल्फ लव और सेल्फ हीलिंग, ठीक है। मन का विश्वास जरूर बढ़ाना है, स्ट्रांग होना है। तो चलिए देखती हूँ कलेक्टिव लेवल पर व्यूवर्स के पार्टनर्स की आज दोपहर की एनर्जी, उनका मूड व्यूवर्स को लेकर क्या है और उनका एक्शन क्या होगा। मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है, तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और जितना भी एनर्जी रेजोनेट है उतना लेना है, बाकी को जाने देना है। जस्ट प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। आज दोपहर की एनर्जी व्यूवर्स के पार्टनर्स की एंजल्स प्लीज गाइड करें। कलेक्टिव लेवल पर एंजल्स प्लीज गाइड करें। स्पिरिट गाइड मास्टर गाइड करें। Thank you so much ancestor, thank you so much all archangels, universe divine angels, earth mother, mother, thank you, thank you, thank you so much. जय महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, नमः शिवाय। आज दोपहर की एनर्जी maturity, angels please guide करें। आज दोपहर की energy let go, new vision, angels please guide करें। द मास्टर. बहुत सारे व्यूअर्स गुड न्यूज़ की वाइब्रेशन है, हार्मनी। बहुत सारे व्यूअर्स प्लेफुलनेस, बहुत सारे व्यूअर्स आपको गुड न्यूज़ मिलने वाला है, ठीक है। Maturity, let go, vision, new vision, thank you, playfulness and harmony, breakthrough.
जय माँ। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, क्लियरिटी दें। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, आज दोपहर की एनर्जी। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, और के दिव्य शक्ति गाइड करें। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें। Queen of cups, queen of swords. एक तरफ आप हो, एक तरफ कोई और है, लेकिन आपके पार्टनर बहुत अच्छे से सोच समझकर इस रिश्ते को बहुत खूबसूरती से हैंडल करना चाहते हैं, ठीक है। Ten of swords, king of pentacles. तो बहुत सारे व्यूअर्स एक्शन दिख रहा है आपके तरफ। The hangman, the hierophant. कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर जो हैं मैरिड हैं या कमिटेड हैं, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर मैरिड हैं या कमिटेड हैं, यहाँ पे ये भी दिख रहा है। लेकिन जो भी हैं उम्र में बड़ी हैं या बड़े हो सकते हैं। थ्री ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे धोखे और धोखे और धोखे। Three of swords, seven of swords. Age gap बहुत स्ट्रांग व्यूअर्स आप में भी है। अगर आपके पार्टनर कमिटेड हैं किसी से तो हो सकता है वो भी एज में बड़े हों या बड़ी हों, ठीक है। हम्म, मतलब आपके पर्सन इस रिश्ते पे वर्क करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन मुझे लग रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स, मैं कार्ड को फिर क्लियर करूँगी, ब्रेक थ्रू की एनर्जी है और क्वीन ऑफ वंड्स की एनर्जी है। हम्म, तो साइन बता देती हूँ, यहाँ पे है Libra, Aquarius, Gemini. Strong sign यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग जो है वो है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, ठीक है। उसके बाद कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो, उसके बाद Aries, Leo and Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. जो सबसे स्ट्रॉन्ग साइन है वो है हम्म सोर्स की वाइब्रेशन है तो एयर एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। हम्म और अर्थ सबसे स्ट्रांग है Libra Aquarius Gemini Capricorn Taurus Virgo और पाइसेस कैंसर स्कॉर्पियो कम है और एरिस लियो एंड सैजिटेरियस थोड़ा कम है। ये कुछ ऐसी एनर्जी है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है। देखिए, इस वक्त बहुत सारे व्यूवर्स आपके रिलेशनशिप में इस वक्त बैलेंस्ड नहीं है रिश्ते, द हैंगमैन की एनर्जी है। लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर के साथ कुछ अच्छा नहीं हो रहा। काफ़ी टाइम से ये पर्सन अपनी सच्चाई को या अपनी फीलिंग्स को, अपनी इमोशंस को काफ़ी टाइम से ये छुपा रहे थे। और ये क्यों छुपा रहे थे वो आपसे रिलेटेड नहीं, वो थर्ड पार्टी से रिलेटेड है, क्योंकि इन्होंने हर कोशिश की है उनके साथ बैलेंस्ड करने का, ठीक है, सिचुएशन को हैंडल करने का, लेकिन शायद अब ये पर्सन को कोई रास्ता नहीं दिख रहा सिर्फ आपके सिवा। New vision, seven of swords and three of pentacles, ठीक है। देखिए, ये पर्सन आपसे भी उम्र में बड़े हो सकते हैं, ये भी हो सकता है, लेकिन ये पर्सन जो भी हैं, पता है कि आप दोनों के बीच में कोई ना कोई तो है, चाहे वो मदर हो या कोई फीमेल हो या कमिटेड हो, ठीक है, किसी के लिए मेल भी हो सकते हैं, लेकिन आपके पर्सन चाहते हैं इस रिश्ते में आगे बढ़ना। और देखिए, कहा जाए तो three of sword, seven of swords, ten of swords, काफी टाइम से इन्होंने आपसे बातें छुपाई हैं, अकेलेपन को खुलकर आपसे इजहार नहीं किया है। जब दिल कहा आए बात किया या फिर इन्होंने ब्लॉक किया, ये खामोश हो गए, लेकिन अकेलापन इनके अंदर खलता रहा। लेकिन इनके लिए करियर भी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन ये करे तो क्या करें, इनके लाइफ की परेशानी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन सब कुछ दबाते हुए, छुपाते हुए, ये घुट कर रहना, घुटन सी एनर्जी में ये पर्सन रहे हैं, क्योंकि इनके साथ भी कुछ अच्छा नहीं हो रहा और ये आपसे छुपा भी रहे थे, ठीक है। जो भी हो इनके लाइफ में जो कुछ भी चल रहा था, या हो सकता है कि आपके पार्टनर से आपकी कमिटमेंट हुई है और किसी फीमेल के वजह से आप दोनों में दूरियां बनी हैं। कोई यहाँ पे ऐसा है कि बहुत सारे व्यूअर्स आपकी कमिटमेंट हुई है, लेकिन आप लोग के रिलेशनशिप में कोई तीसरा इन्वॉल्व है जो कि फीमेल की वाइब्रेशन है। ये फीमेल आप दोनों के रिश्ते के रिश्ते को तोड़ने की कोशिश की, आपके कमिटमेंट को तोड़ने की कोशिश की, आप दोनों को अलग करने की कोशिश की, काफ़ी आप दोनों को एक दूसरे से जुदा करने की कोशिश की, लेट गो करने की कोशिश की कि आपके पार्टनर उनके बस में हो। उन्होंने आपको हो सकता है झूठ कुछ भी मिर्ची लगाकर, मसाला लगाकर वो आपके खिलाफ कुछ ना कुछ लगाते रहे, ठीक है। जो भी ये हैं फीमेल है, आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिर्ची मसाला लगाकर वो आपको सुनाते रहें, उनको सुनाते रहें कि आप झूठ साबित हो और आप दोनों का रिश्ता टूटे और आप दोनों का दिल टूटे। लेकिन करने से कोई फायदा होता है? ये समय का चक्र और कर्मा, सिर्फ इंसान को पेशेंस रखना पड़ता है, विश्वास करना पड़ता है और उसके उसके उसकी जगह उसको गलत नहीं कहना होता है। फिर देखिए कि कितनी जल्दी सच्चाई सामने आती है। ये जो भी फीमेल आजकल जो तांडव मचा रही हैं आप दोनों के बीच में, अभी लगातार लगी हुई हैं। कुछ दिनों से आपके रिश्ते पर और आपके पार्टनर के ऊपर बहुत स्ट्रांग निगाहें हैं। इसमें भी चाल चल रही हैं, बहुत मैच्योरिटी से, बहुत इंट्यूशन फॉलो करके है तो स्मार्ट और अपना दबदबा बनाए रखती हैं, लेकिन इस फीमेल ने बहुत कोशिश की है आप दोनों को अलग करने की, ठीक है। और यह कोशिश जारी भी है, कोई ना कोई रास्ता ढूंढ रही कि आपके साथ धोखा हो और आप लोग का रिश्ता टूट जाए, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को धीरे धीरे ये चीज़ एहसास हो रहा है, पूरी तरह नहीं मैं कह सकती हूँ, धीरे धीरे मैं कह रही हूँ कि ये प्रॉपर भी बैलेंस्ड में नहीं है। इनके साथ इस वक्त गलत हो रहा है, इनके साथ धोखा हो रहा है। अगर ये थर्ड पार्टी के साथ भी हैं, अगर ये थर्ड पार्टी के साथ भी हैं तो ये कहना चाहते हैं कि सिर्फ उनका, उनके साथ कॉम्प्रोमाइज है, ठीक है। लेकिन आपके पर्सन कहना चाहते थर्ड पार्टी ज़रूर है, लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत है, खुद पर फोकस करने की ज़रूरत है, फ्यूचर प्लानिंग चल रही है। ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, ठीक है। ये पर्सन कहीं ना कहीं कोई रास्ता जरूर बनाना चाह रहे हैं, कुछ प्लानिंग कर रहे हैं, कुछ ये ढूंढ रहे हैं स्टैंड लेने के लिए, पुरानी बातों को भुलाकर एक न्यू बिगनिंग करने के लिए। यादों में आप हो, लेकिन इनके लाइफ में इनके साथ गलत हो रहा है। ये जो भी थर्ड पार्टी हैं, आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा कहा जाए तो मेंटली टॉर्चर करना, समझ जाओ कि जहाँ जो मेंटली टॉर्चर किया, समझ जाओ कि वो इंसान का हालात कैसे हो सकते हैं, ठीक है। तो एनर्जी में पेन है, यानी कि उतार चढ़ाव है।
ठीक है, लेकिन आपके पर्सन let go तो करना चाहते हैं, लेकिन ये डिसीजन भी लेंगे तो बहुत सोच समझ कर। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स मुझे ये दिख रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स आपकी तरफ गुड न्यूज़ भी आ रही है, कुछ लोग की रीयूनियन भी हो रही है, क्योंकि आपके पार्टनर इस वक्त आप पर उन्हें विश्वास है और बहुत लॉन्ग ये जाना चाहते हैं, बहुत लंबा आपके साथ जाना चाहते हैं। तो यहाँ पे कुछ लोग की रीयूनियन तो हो रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर इस वक्त लव को फील कर रहे हैं, लेकिन आप दोनों में कहीं ना कहीं इस वक्त ट्रस्ट इशू, विश्वास की कमी है किसी और के वजह से। और ये चीज़ आपके पार्टनर अंडरस्टैंडिंग बैलेंस लाना चाहते हैं और आपको विश्वास दिलाना चाहते हैं, ठीक है, सब ठीक करना चाहते हैं। लेकिन इस पर्सन के लिए काम भी इम्पोर्टेंट है, काम, काम भी इनके लिए इम्पोर्टेंट है, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो ये फोकस नहीं कर पा रहे हैं। करियर का टेंशन है, करियर की ग्रोथ का टेंशन है, आपसे जो दूरियाँ हैं उसका टेंशन है, आपसे प्यार है, आपको क्लियरिटी नहीं दे रहे उसका टेंशन है, ठीक है, कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा और आप दोनों के रिश्ते की तोड़ने की साजिश चल रही है उसका टेंशन, और ये आपके पास आना चाहते हैं तो कुछ प्रॉब्लम्स, तो इनके लाइफ में जो प्रॉब्लम्स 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 जो आ रहे हैं, इस पर्सन को ये चीज़ महसूस हो रहा है कि आपसे दूर जाकर इनके लाइफ में क्या कुछ हो रहा है। सही बात है, हार्मनी नहीं, इनर पीस नहीं, कंप्लीशन नहीं, वो प्यार नहीं, वो रिस्पेक्ट नहीं, कोई अच्छा रास्ता नहीं दिख रहा, कहाँ फन है, कहाँ मस्ती है, कहाँ मजा है, कहाँ सुख है, हर तरह से दुखी दुख फील कर रहे हैं। ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं। इस वक्त आपके पार्टनर को आपसे page of wands the lovers, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपके करीब आना चाहते हैं, मीन्स रूबरू। तो बहुत सारे व्यूअर्स द मास्टर, यहाँ गुड न्यूज़ मिलने वाला है, रीयूनियन होने वाली है। लेकिन कुछ व्यूअर्स थर्ड पार्टी के वजह से आप लोग के रिलेशनशिप में इनबैलेंस एनर्जी है, जो कि आपके पर्सन यहाँ पे कमिटमेंट को लेकर सोच रहे हैं। ये फीमेल कुछ के लिए मदर भी हैं, ठीक है, सिस्टर भी है, सिस्टर इन लॉ भी हैं, ठीक है, या अदर कोई फीमेल हो सकती है, या ये कमिटेड हो सकते हैं, या इनका साथ ऐसा रिलेशनशिप है जो जाकर भी नहीं छोड़ सकते। तो ये जो भूमिका ये फीमेल जो निभा रही हैं, ये फ़ायदा बहुत उठा रही हैं।
देखिए, ये आप दोनों के रिश्ते को बखूबी जानते हैं, इन्हें क्या करना है, क्योंकि ये दिमाग ये भी प्रैक्टिकल सोचने वाली है लेडी, क्योंकि हाथ में तलवार है, ये अपने दिमाग को चलाती है, ये अपने दिल के इमोशंस को का बहुत कम काम करती है, दिल के इमोशंस जो होते हैं, इमोशंस पे बहुत कम काम करती हैं, ठीक है। लेकिन इनका दबदबा है, लेकिन आपके partner let go, maturity, new vision. तो आपके पार्टनर जो भी ये सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, जो विचार कर रहे हैं, तो ये आपके पार्टनर हैं, उनको पता है कि आप दोनों के रिश्ते में क्या साजिश चल रही है और ये किस हद तक जा सकती हैं और आप दोनों को अलग कर सकती हैं। लेकिन आपके पार्टनर को भी पता है कि ये झूठ बोल रही है, धोखा दे रही है, बैक स्टेप कर रही हैं, ठीक है। और इस पेन में आपके पार्टनर हैं, लेकिन इसी वजह से आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ी है, ठीक है। तो देखिए, हो सकता है कि इस वक्त आप दोनों में बातचीत हो रही हो या भी ना भी हो रही हो, लेकिन आपके पार्टनर के अंदर जो अकेलापन है वो आपसे मिलना चाहते हैं, कुछ दिल की बात शेयर करना चाहते हैं और सोच समझ कर ये डिसीजन भी लेना चाहते हैं, जो कि आपसे कहना भी चाहते हैं। देखिए, ये आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, लेकिन एक्शन लेंगे ये कहना चाहते हैं कि अगर ये एक्शन लेंगे तो ये सोच समझ कर लेंगे, क्योंकि मैच्योरिटी है, क्योंकि लेट गो करना, इनसे छुटकारा पाना बहुत डिफिकल्ट है। तो थोड़ा समय लगेगा, थोड़ा समय तो लगेगा बाबू, ठीक है। यहाँ पे ये चीज दिख रहा है, थोड़ा वक्त तो लगेगा, लेकिन इस वक्त ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। मैं यहाँ कहना चाहूंगी उलझने आपके पार्टनर के लाइफ में हैं, लेकिन ये आपके ऊपर फोकस भी हैं, आपके बारे में सोच भी रहे हैं, आपकी यादों में ही उलझे हुए हैं, लेकिन पेन भी इन्हें मिल रहा है। हो सकता है इन्होंने आपको ब्लॉक करके रखा है या आपने इन्हें ब्लॉक करके रखा है, लेकिन फिर भी इस बंदा या बंदी के मन में स्टैंड लेने की भावना दिख रही है, ठीक है। लेकिन जिस तरह का पेन है आपके पर्सन को, वो आपसे मिलना चाहते हैं, क्योंकि हार्मनी की एनर्जी है, कंप्लीशन की एनर्जी, एक न्यू साइकिल स्टार्ट होने की एनर्जी है, टेन नंबर, ठीक है। लेट गो एट नंबर है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं स्ट्रगल, ये फीमेल जो भी है, इनकी वजह से आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत स्ट्रगल है बाबू।
कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर को करियर को लेकर भी टेंशन हो रहा है। अगर इन्होंने आपसे जानबूझकर दुनिया भी बनाई है तो इन्होंने छुपाया है लाइफ के प्रॉब्लम्स को। इस फीमेल के बारे में जो कुछ भी इन्होंने आपसे दुनिया बनाई, इस फीमेल के बारे में भी आपसे बहुत कुछ छुपाया है। लेकिन ये फीमेल चाहती हैं कि आपसे उनका कमिटमेंट ना हो, आप दोनों का कमिटमेंट ना हो। ये आज भी आप दोनों को तोड़ना चाहती हैं और आपके पार्टनर को ये बैक स्टेप कर रही हैं। कोई ना कोई ये प्लानिंग कर रही हैं, साजिश कर रही हैं कि आप दोनों का मिलन बिल्कुल ना हो। लेकिन आपके पार्टनर का अंदाज है कि वो आपके लिए पैशनेट हैं और वो आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं, वो आपसे मिलना चाहते हैं। देखा जाए तो सच में यहाँ आपके पार्टनर हंड्रेड परसेंट एक कंपेयर कर रहे होंगे, क्योंकि ये अकड़ू लेडीज हैं और ये इनको झेल रहे हैं। लेकिन कभी-कभी इस फीमेल में आपके पार्टनर की एक रिस्पेक्ट वाली वाइब्रेशन इसलिए आती है कि कंट्रोल तो करती हैं लेकिन खुद से दूर जाने नहीं देती हैं। और आपके पार्टनर की कमी क्या है कि थोड़ा सा पैम्पर, थोड़ा सा केयर हो गया तो मेरे लिए सब कुछ है। तो ये जो भी लेडीज हैं, आपके पार्टनर कहीं ना कहीं कभी-कभी इनकी बातों में भी आते हैं क्योंकि इनके रिस्पेक्ट करते हैं। अगर ये घर में कोई फैमिली मेंबर्स है, चाहे वो बड़ी सिस्टर हो, मदर हो, सिस्टर इन लॉ हो, अगर इस जगह पे कोई सिस्टर इन लॉ हो, ठीक है, आंटी हो, मदर हो, सिस्टर इन लॉ हो, तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जानते हैं, लेकिन इनका दबदबा घर पर चलता है और इनके रिस्पेक्ट भी करते हैं, इनका दबदबा चलता है। अगर ये अदर फीमेल है, कोई आपके पार्टनर कमिटेड हो सकते हैं या इनके साथ रहते हो, इनके साथ रिलेशनशिप हो या इनके बॉस हो, तो भाई आपके पार्टनर इनसे छुटकारा चाहते हैं। और कंपैरिजन किया जाए तो आप कहाँ हो और ये कहाँ हैं। ये जो भी थर्ड पार्टी है माइंड गेम खेल रही हैं, किसी के लिए खेल रहा है, किसी के लिए खेल रही है, लेकिन लेकिन आपके पार्टनर को थर्ड पार्टी से ना एक आपकी तरफ प्यार का खिंचाव है, इनके तरफ दूर हटने का खिंचाव, मतलब इनसे ये दूर जाना चाहते हैं, इनसे दूर दूर रहना चाहते हैं। इनके लिए प्यार और रिस्पेक्ट वाला खिंचाव इस वक्त मैं नहीं देख पा रही हूँ। लव और प्यार वाला खिंचाव आपके तरफ हो रहा है। यहाँ इनके साथ अकेलापन है, दर्द है, सेपरेशन है, घुटन सी है और ये घुट रहे हैं।
क्योंकि ये बहुत ज़्यादा माइंड से चलती हैं और ये माइंड से चलने के बाद प्लानिंग भी कर रही है, झूठ सच बोलकर आप दोनों को अलग करने की भी साजिश कर रही हैं। कहने का मतलब किसी हद तक ये जा सकती हैं। इसलिए आपके पार्टनर इस रिश्ते पे तो ऑफ, काम करेंगे, ऑफर करेंगे, लेकिन मैच्योरिटी की एनर्जी है, बहुत सोच समझ कर इन्हें अपनी जिंदगी से निकालना चाहेंगे। करूं तो मैं क्या करूं, ये वाली वाइब्रेशन, लेकिन लेट को करना चाह रहे हैं, लेकिन रास्ता ढूंढ रहे हैं। ऐसा नहीं कोई ना कोई रास्ता आप तक पहुंचने का भी ढूंढ रहे हैं और इनसे निकलने का भी ढूंढ रहे हैं, क्योंकि इन्हें प्यार, हारमोनी चाहिए, लाइफ में खुशी चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए, प्लेफुलनेस द फुल की वाइब्रेशन चाहिए, एंजॉय, फन, मस्ती, खुशी, पीस चाहिए। और ये कहाँ मिलता है? आपके साथ मिलता है। हारमोनी, कंप्लीशन, एंजॉय, फन, मस्ती, मजा। और इनके साथ दर्द, पेन, सेपरेशन, घुटन और घुटन सी जिंदगी। तो कंफ्यूजन कहिए या परेशानी कहिए, डिसीजन तो ये लेना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त उन्हें आप चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए और कुछ ये प्लानिंग भी कर रहे हैं। तो मुझे लग रहा है कुछ व्यूअर्स आपसे, पार्टनर आपसे कहना चाहते हैं, पुरानी बातों को लेट गो चा-, करना चाहते हैं। और यहाँ पे आपके पार्टनर को आपके लिए एक पैशनेट एनर्जी भी है, चाहत भी है, अट्रैक्शन भी है, ठीक है। तो आपके पार्टनर सबसे ज्यादा पैशनेट एनर्जी और ये फील क्यों हो रहा, हो सकता है कि यहाँ पे कुछ लोग मिरर भी करते हो, कुछ लोग को मुझे लग रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ आपकी अचानक से नींद आ सकती है, ठीक है, या हो सकता है बहुत सारे अचानक से आपको नींद आती है, अचानक से किसी वक्त भी आपको नींद आ रही है, ठीक है। तो यह हार्मनी कंप्लीशन की एनर्जी है और आपके पार्टनर की एनर्जी, क्योंकि वो पेन दर्द में उन्हें सुकून चाहिए। तो कभी-कभी आप लोग मिरर कर लेते हो। अगर ये वाइब्रेशन जैसे अचानक से नींद आना, जैसे होता है आप बैठे हुए हो, जैसे अचानक से नींद आ रही है, मुझे सोना है, अचानक से वो आ रही है, थोड़ा सा आलस हो सकता है, लेजीपन हो सकता है, ठीक है। तो आपका दिल करेगा थोड़ा रेस्ट कर लूं, आराम कर लूं, एक बॉडी में अजब सा फंक्शन होगा। तो ये आपके पर्सन की वाइब्रेशन होगी, उनके ट्रांसफॉर्मेशन की, उनके अकेलेपन की, आपसे मिलने की और रिलेशनशिप में एक बदलाव लाने की।
बहुत सारे व्यूअर्स आप इनसे परेशान हो, ठीक है? बहुत सारे व्यूअर्स आप थर्ड पार्टी से और आप अपने पार्टनर से परेशान हो, जो आपको छुपाते हैं, आपसे झूठ बोलते हैं, और हो सकता है कि आपको लगता है कि बार बार झूठ बोलकर किसी और से ये फ्लर्ट करता है या फ्लर्ट करती है। तो कुछ व्यूअर्स आपके मन में भी है कि इतनी बातें छुपाता है, छुपाती है, मैं क्या करूं? तो आप भी इनसे परेशान हो, ठीक है? लेकिन क्या होता है ना कि जो ब्लॉकेज, जो परेशानी होती है वो आना होता है, तभी आपकी अहमियत बढ़नी होती है, ठीक है? इस वक्त आपकी पर्सन आप पर फोकस कर रहे हैं और उनका करियर, उनका काम भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट मैं देख पा रही हूँ, जो कि इनके काम नहीं बन रहे हैं, ठीक है? और ये पर्सन को पता है कि ये आपकी तरफ बढ़ेंगे तो सारे काम बनने लगेंगे, क्योंकि इनके लाइफ की हार्मनी, कंप्लीशन, एंजॉय, फन, मस्ती मजा सब कुछ खत्म हो चुका है। और बहुत सारे व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि आप पार्टनर से ही नहीं, आप थर्ड पार्टी के वजह से आप भी बहुत परेशान हो, कैसे क्या होगा, तो खुलकर आप भी नहीं बता पा रहे हो, खुलकर स्ट्रांग डिसीजन भी आप नहीं ले पा रहे हो। तो आपको कभी-कभी ये एहसास होता है कि थर्ड पार्टी तो है, तो कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज की वाइब्रेशन, जब आप शांति में रहते हो, पॉजिटिव रहते हो, तो आपको लगता है कि वो भी खुश नहीं है, थर्ड पार्टी के साथ कॉम्प्रोमाइज कर रहा है या कर रही है, लेकिन फिर भी आप परेशान हो जाते हो, क्योंकि आपको क्लियरिटी चाहिए, कमिटमेंट चाहिए, साथ चाहिए। तो कभी-कभी आपके मूड स्विंग्स भी हो रहे हैं कि क्या करूं, मूव ऑन करूं, मूड स्विंग के वजह से, गुस्सा के वजह से लेजीपन आपके अंदर हो सकता है कभी-कभी अचानक से, तो आपको क्लियरिटी नहीं दे रहे हैं, तो आपके मन में भी कभी-कभी ऐसे विचार आ रहे हैं, बस मुझे कमिटमेंट चाहिए। और ये कमिटमेंट टालते हैं क्योंकि इनके लाइफ में जो ये लोग हैं ना, आपके खिलाफ है, तो आपको समझा सकते हैं, वो रास्ता ढूंढ रहे हैं, थोड़ा इन्हें सपोर्ट करें, टाइम लगेगा, सही समय जरूर आएगा और ये यूनियन भी होगा, ठीक है। लेकिन इस वक्त आपके पार्टनर आपसे मिलना चाहते हैं, आपके लिए इस वक्त पैशनेट फील कर रहे हैं, लेकिन थर्ड पार्टी का तांडव मचा हुआ है, ठीक है। <clears throat> देखिए, आप लोग को अलग करने का ऐसा नहीं कि कोई ना कोई रास्ता वो ढूंढ रही है या ढूंढ रहा है, कोई ना कोई रास्ता वो ढूंढ रहा है या ढूंढ रही है। वो बैठा हुआ नहीं है, कोई भी थर्ड पार्टी वो बैठा हुआ नहीं है, वो बैठी हुई नहीं है। वो आप लोग को कमिटमेंट तोड़ने के लिए, साथ तोड़ने के लिए हर कोशिश कर रही है, लेकिन आपके पार्टनर के साथ वो बैक स्टेप कर रही हैं, दिल तोड़ रही हैं, चीट कर रही हैं, धोखा दे रही हैं। उनको ये एहसास नहीं है क्योंकि उनके अंदर पावर है।
ठीक है? उनके अंदर पावर है क्योंकि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं इनका अभी भी सुनते हैं, लेकिन let go नहीं कर पा रहे। लेकिन ये चीज़ इनके मन में है maturity let go and new vision ये हैंडल करेंगे, थोड़ा इन्हें वक्त चाहिए। इन्हें ज़िंदगी से निकालना चाहेंगे, जो आपके पार्टनर को घुटन सी एनर्जी दे रही हैं, ट्रिगर कर रही हैं, बैक स्टेप कर रही हैं तो कब तक ऐसा चलेगा? कब तक ऐसा चलेगा? आपके पर्सन भी ये सोच रहे हैं। इसलिए ये पर्सन अब आपके तरफ़ आना चाहते हैं, सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, आपको समझाना चाहते हैं। ठीक है? अपने करियर, अपने काम पर भी फोकस करना चाहते हैं, जो ये कर नहीं पा रहे हैं। अगर काम भी कर रहे हैं तो फल नहीं मिल रहा, रिज़ल्ट नहीं मिल रहा, परेशानी है। लेकिन एक चीज़ है, ये बंदा पेन में ज़रूर है, लेकिन ये हार मानने वाला भी बंदा या बंदी नहीं है। ठीक है? लेकिन हाँ, इन्हें वक्त चाहिए, इस रिश्ते को खूबसूरती से निभाएँगे, लेकिन इस वक्त आपके रिश्ते को तोड़ने की साजिश जोरों से चल रही है। आप दोनों का मिलन ना हो, चाहे वो मिर्ची मसाला लगा रही है या आपके खिलाफ साजिश रच रही है, या फिर आप लोग की कमिटमेंट तोड़े, तोड़ने की प्लानिंग कर रही है। तो थोड़ा सा आप लोग को अवेयर रहना है। बस खुश रहिए, मस्त रहिए, इतना ही काफ़ी है। आप खुश रहिएगा, स्वस्थ मस्त रहिएगा, कितनी निगेटिविटी आपकी तरफ़ भेजेगी या भेजेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, छुएगा और निकल जाएगा। ठीक है? तो साजिश चल रहा है, आपके पार्टनर की एनर्जी में थोड़ी मूड स्विंग्स की एनर्जी है और ये एक नई शुरुआत चाह रहे हैं। देखिए ब्रेक थ्रू की एनर्जी है, तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके साथ नई शुरुआत चाह रहे हैं। नेक्स्ट एक्शन एक कार्ड और लेना चाहूँगी नेक्स्ट एक्शन के लिए आज दोपहर की एनर्जी में। अपनी पावर में हमेशा रहिएगा, आपके लिए भी रास्ता निकल रहा है, आपके लिए भी रास्ते खुल रहे हैं। द मास्टर की एनर्जी है, आपके ऊपर डिवाइन ब्लेसिंग्स है, आप की तरफ़ गुड न्यूज़ भी आ रहा है, यूनियन भी होएगी और इस वक्त रीयूनियन भी होने वाली है। बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर के साथ भी बैक स्टेप हो रहा है। अगर इन्होंने आपके साथ बैक स्टेप किया तो ये अब इस वक्त अपनी ज़िंदगी से परेशान है, थर्ड पार्टी से परेशान है, अब आपके साथ ब्रेक थ्रू और ऑफ़र करना चाहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट एक्शन आज दोपहर की एनर्जी में। हम्म आ रहे हैं। देखिए आपके रिलेशनशिप में स्ट्रगल चल रहा था, ठीक है, आपके रिलेशनशिप में स्ट्रगल चल रहा था। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, द सन, अब सक्सेस आ रहा है, ग्रोथ आ रहा है, ट्रैवल हो रहा है, जॉय आ रहा है और आपके पार्टनर आपके साथ उन्हें बहुत अच्छा भी लगता है। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आपके साथ रहने से ना वो जिंदगी जी लेते हैं, वो फन, वो मजा, वो मस्ती, वो एंजॉय, वो हारमोनी और वो प्यार, वो केयर, वो पैम्पर।
मतलब एक नेचर भी कहो तो नेचर की सारी खुशियाँ जो होती है वो आप में समाई। आपका साथ भी पॉजिटिविटी से कम नहीं है, नेचर से कम नहीं है, हिल स्टेशन से कम नहीं है। तो आपके पार्टनर तेजी से आ रहे हैं और आपके तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। एक सक्सेस की एनर्जी देखिए, सूर्य दादा, हमारे सूर्य दादा भी आपके ऊपर मेहरबान है। बहुत सारे व्यूअर्स स्ट्रगल आप दोनों के रिलेशनशिप में, तो आपके पार्टनर के भी रिलेशन, आप पार्टनर के भी लाइफ में, लेकिन स्ट्रगल के साथ देख रहे हो कि इसमें हरी हरी पत्तियां निकल रही हैं, ठीक है, हरी हरी पत्तियां निकल रही हैं। इमोशंस देखिए काफी है, ये आप देख रहे हो इमोशंस आप काफी देख रहे हो। इमोशंस के वजह से इस रिश्ते पे अगर हार्ड वर्क करना चाहते हैं तो वो कर रहे हैं, हार नहीं मान रहे, लेकिन स्ट्रगल चल रहा है। लेकिन इस रिश्ते में अब प्यार पनप रहा है, इस रिश्ते में अब हरियाली आ रही है, ठीक है, ये स्ट्रांग होएगा, कहीं ना कहीं खत्म भी होगा स्ट्रगल। बहुत सारे विश पूरी होंगी। अगर कमिटमेंट की बात चल रही थी, अगर कमिटमेंट की बात चल रही थी, मैरिज की बात चल रही थी या लव मैरिज के चांसेस हैं, तो यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके साथ मैरिज और कमिटमेंट चाहते हैं, लेकिन इनका सपोर्ट आपको देना है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे आपके पार्टनर एक नई शुरुआत चाह रहे हैं। बहुत सारे व्यूअर्स विश पूरी होने वाली है, रीयूनियन होने वाला है। एंजल्स मैसेज देखना चाहूंगी, एंजल्स आपको क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं, ये आपके लिए संदेश होगा। देखिए इस एनर्जी में देखा ना जाए तो आप सच्चे इंसान हो, दिल के सच्चे हो, प्यारे हो, क्योंकि उनको लगता है ना इस एनर्जी, the empress की एनर्जी में आप दिल के सच्चे और प्यारे इंसान दिखते हो, आप जीवन में प्यार और सम्मान के काबिल भी हो, ठीक है। आप पर उन्हें विश्वास है, गर्व भी है और क्वालिटी भी परफेक्ट पार्टनर की है। आप में अटैचमेंट है, लॉयलिटी है, पर्सनालिटी आपकी बहुत अच्छी हो सकती है। हो सकता है बहुत सारे व्यूअर्स आप हेयर भी कलर करा रहे हो आजकल, ऐसा भी हो सकता है। आपकी पर्सनालिटी में निखार आ रहा है। हम्म, आप दोस्ती निभाते हो, आप अच्छे से प्यार करते हो, सच्चे और नेक इंसान हो और आपके पास किसी चीज की कमी नहीं है, ठीक है। कुछ वर्ष आपको नेचर बहुत अच्छा लगता है, नेचर से कनेक्ट होते हो, पेड़ पौधे भी बोते हो, इसलिए आप कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत हो, तो आप मैरिज मटेरियल हो, ठीक है। और ये आपके साथ लव मैरिज करना चाहते हैं, अगर लव मैरिज के चांसेस हैं तो बहुत सारे व्यूअर्स होंगे, लेकिन आपके पार्टनर कुछ प्लानिंग कर रहे हैं जो न्यू विजन है, ठीक है। एंजल मैसेज देखना चाहती हूँ, एंजल्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं।
Angels please help me, helpful people. देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपको कुछ लोगों की हेल्प करने की ज़रूरत है। Ask for help from others, help people. यहाँ कुछ व्यूअर्स आपको किसी से हेल्प भी मिल सकता है और कुछ व्यूअर्स आप लोगों की एंजल्स जो ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, आपको जो गाइड कर रहे हैं, यहाँ कुछ लोगों को किसी से मदद मिल सकती है और कुछ लोगों को आप लोगों को किसी को मदद करने की भी ज़रूरत है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ आप लोगों की मदद करते हो तो आपके तरफ रिलेशनशिप में बैलेंस आता है, करियर में ग्रोथ होती है, खुशियाँ आती है, अबंडेंस आता है, ग्रोथ आता है। तो आपको किसी से हेल्प मिलती है तो सही है, नहीं तो आप लोगों की हेल्प करें, जैसे भी होता है आप उनकी हेल्प जरूर करें। एंजल्स आपको ये संदेश देना चाहते हैं। एंजल्स अनलाइकली क्यों आया है? देखिए यहाँ पे एंजल्स कहना चाहते हैं कि अगर आप सोच रहे हो करियर को लेकर, पैसे को लेकर, अनलाइकली कि इस वक्त मेरे किस्मत में कुछ भी नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको ऐसा नहीं सोचना है। अनलाइकली बिल्कुल जो इस वक्त नहीं हो रहा है उसके बारे में निगेटिव नहीं सोचना है। नो नीड टू वरी, घबराने की जरूरत नहीं है। लोगों की हेल्प करें और आपके तरफ अबंडेंस भी आ रहा है। खुद पर ट्रस्ट करें, you are ready, trust abundance, ठीक है। रिलेशनशिप में भी खुशियां आ रही है और लाइफ में भी अबंडेंस का ग्रोथ बढ़ रहा है, लेकिन खुद पर आप विश्वास जरूर करें, यू आर रेडी। तो एंजल्स आपको इतने अच्छे से आपको गाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो चिंता करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स घबराइए नहीं, सब कुछ अच्छा होगा, मंगल ही मंगल होगा। खुद पर विश्वास रखिए, खुशियों की बौछार होगी। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके तरफ रीयूनियन हो रही है और बहुत सारे व्यूअर्स थोड़ा सा अवेयर रहिएगा निगेटिव लोगों से, क्योंकि खुश रहिएगा वो अच्छा रहेगा, निगेटिव सोचिएगा तो वो चीज़ आप पर हावी होगा। तो be positive, be strong, be happy, be happy for this moment, this moment is your life. मेरे तरफ से बहुत सारा प्यार, एंजॉय कीजिए, फन कीजिए, मजा कीजिए, आपके पार्टनर आ रहे हैं। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.